इसे विधायक जो की युवा हैं जिनोंने अपने क्षेत्र में काम किया हैं अबूत्पूर्व काम किया हैं उनको हम यहां भारती चात्र संसत के मंच से नवासते हैं पुरस्कृत करते हैं सम्मानित करते हैं और ऐसे ही 2013 का आदर्श युवा विधायक पुरस्कार इस पार दिया जा रहा है श्रिसंजे पाठक जी को जो की विजे राघवगर कटनी मध्य प्रदेश से आते हैं युवा विधायक हैं मैं उनसे गुजारिश करूँगी कि जरा मंच पर पधारें संजे पाठक जी आदर्श युवा विधायक के पुरस्कार से आज हमारे साथ बापू बैठे हैं डॉक्टर विशुनात कराच जी हैं मैं आप सबसे निवेदन करूँगी कि युवा विधायक को आदर्श युवा विधायक पुरस्कार 2013 से हम यहां सम्मानित करें आपकी तालियों के साथ फौसला बढ़ाएं अपने इन युवा विधायकों का जिन्होंने राजनी दी और प्रशासन में अपना एक मकाम हासिश किया है संजे जी आप कुछ कहना चाहेंगे हमारे युवा साथियों से सिर्फ अपनी बात प्रार्म करने के पहले इतना कहूंगा कि आज तो मैं यहां पर आदर श्रीवा विधायक का पुरस्कार ग्रहन करने आया था मैं राहुल जी को परस्नली धन्यवाद देता हूँ कि इस पुरस्कार के साथ साथ आपने एक जाने माने संथ परम पूजनी मुरारी बापुजी का भी आशिरवाद प्राप्त करने का उस्सर दिया इसके लिए मैं आपका हर्दय से अबारवेक्ट करता हूँ साथी साथ इतना जरू कहना जाता हूँ कि राजनीती दो प्रकार की होती है एक दिमाग के साथ जो महनत के साथ की जाए और दूसरी जो महनत के साथ और दिल के साथ की जाए जो मेहनत और दिल के साथ की जाती है वो ना केवल राजनीती होती है बलकि वो सच्ची भाषा में कहा जाए तो समास सेवा होता है और मैं समास सेवा के इस राजनीती पे आया हूँ और बड़े बुज़र्गों से यही चाहूंगा कि आप सभी का सदेव मार्ग दर्शन आशिरवाद में रुपर रहे देश की सेवा करसों को पूरी मानतारी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया संजय पाठक जी जिनको 2013 का आदर्शिवा विधायक का पुरसकार आज यहां से बिला है